जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल कि लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। क्या आप जानते हैं कि MODI सरकार में गृह मंत्रालय का ताजा फरमान क्या कहता है? आपकी स्क्रीन्स पर इस ताजा फरमान के मुताबिक जो भी मजदूर जहां कहीं भी फंसा हुआ है वो वहीं पर रहे। यही नहीं, उसे अगर कोई नौकरी ढूंढनी है तो वो स्थानीय जो एजेंसीज है उसके साथ रजिस्टर कराए और वहीं पर वो कोई काम करे। यानी कि केंद्र सरकार की तरफ से यह तो स्पष्ट है कि जो गरीब मजदूर जहां जहां फंसा हुआ है, चाहे MUMBAI हो, चाहे Gujarat हो, चाहे बैंगलोर हो, वो जहां पर भी फंसा हुआ है वो वहीं रहे, मगर वो अपने घर जाने का प्रयास ना करे। यह दरअसल बात क्यों सामने उभर कर आई? क्योंकि आप जानते हैं कि MUMBAI के BANDRA में किस तरह से सैकड़ों की भीड़ उमड़ पड़ी थी और वहां पर बवाल हो गया था। मीडिया ने उसे सही तरीके से रिपोर्ट करने के बजाय उसमें भी हिंदू मुस्लिम एंगल ढूंढ लिया था। क्योंकि ये मजदूर जहां पर फंसे हुए थे वहां एक मस्जिद थी, लिहाजा कई न्यूज चैनल्स ने यह तक कह दिया था कि क्या ये मजदूर मुसलमानों के भड़काने पर यहां इकट्ठा हुए हैं। मुद्दा वो नहीं है। मुद्दा जो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं वो कुछ और है। मुद्दा है दोहरे मापदंड का। मुद्दा ये कि आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसी और की नहीं बल्कि खुद पूर्व और स्वर्गीय प्रधानमंत्री ATAL BIHARI BAJPAI की अनदेखी कर रही है। आप कहेंगे क्यों? आपको याद है पूर्व प्रधानमंत्री ने उस वक्त के मुख्यमंत्री नरेंद्र MODI के साथ इस तरह से बैठकर क्या संदेश दिया था? RAJDHARM का संदेश। और RAJDHARM का यह संदेश क्या कहता है? अटल जी के मुताबिक राजा प्रजा में भेदभाव नहीं कर सकता, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, रंग के आधार पर। यह संदेश किसी और को नहीं बल्कि उन्होंने उस वक्त के चीफ मिनिस्टर नरेंद्र MODI को दिया था। क्योंकि आपको याद होगा कि Gujarat में जबरदस्त दंगे हुए थे, 2000 लोग उस दंगे में मारे गए थे और अटल जी उससे कतई खुश नहीं थे। और उन्होंने उस वक्त के चीफ मिनिस्टर नरेंद्र MODI को संदेश दिया था कि आप RAJDHARM निभाएं। आज क्या हो रहा है? आज हम साफ तौर पर पक्षपात देख रहे हैं सरकारों का, और हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारे मजदूर जहां हैं वहां फंसे रहें। आपकी स्क्रीन पर यह खबर, और हम बात कर रहे हैं Gujarat की, 2.5 लाख उड़िया मजदूर यहां फंसे हुए हैं। इस खबर के मुताबिक जो उनके नुमाइंदे हैं, जो उनकी बात रखते हैं, उनका यह कहना है कि Gujarat सरकार हमारा बिल्कुल भी ख्याल नहीं रख रही। Gujarat सरकार ने हमारी हालत बद से बदतर कर दी है। इनकी यह शिकायत है जो सामने उभर कर आ रही है।
मैं ये पूछना चाहता हूं कि क्या आप इसी Gujarat मॉडल की दुहाई दे रहे थे? जब आप मोटेरा स्टेडियम में हजारों की तादाद में लोगों को इकट्ठा कर सकते हो तो क्या इन गरीब मजदूरों की बात नहीं कर सकते? अब एक और खबर देखिए, क्या आप जानते हैं Gujarat के एलजी हॉस्पिटल ने न्यूज 18 की इस खबर के मुताबिक वहां पर जो सफाई कर्मचारी हैं वो हड़ताल पर चले गए हैं। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि Gujarat जैसे, और वो भी अहमदाबाद, वहां के सफाई कर्मचारी वहां के एक बड़े अस्पताल में हड़ताल पर चले गए हैं, वो भी उस वक्त जब हम कोरोना संकट का सामना कर रहे हैं। बात वहां नहीं रुकती। आप ये वीडियो देखिए, बहुत ही मार्मिक वीडियो है। एक परिवार है जिसके सभी सदस्य कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और आप देखिए इनके साथ क्या बर्ताव किया गया। यह हालत है Gujarat के अहमदाबाद सिविल हॉस्पिटल की। देखिए
हेलो, મારું નામ સોનુ નાગર છે। 2 दिन पहले हमारा चेक हुआ था और हम 25 लोग पॉजिटिव डिटेक्ट हुए। यहाँ हम 3 बजे से सिविल हॉस्पिटल के नीचे है, कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है sir. Already we are ill and no one are respond, कोई हमें रेस्पॉन्स नहीं दे रहा है। प्लीज, यहाँ हम 25 मेंबर्स है। यहाँ पे खाने पीने बिना people are standing over here.
Case निकालने वाला सिर्फ एक ही बंदा है, वो भी इतनी बदतमीजी से बात करता है सबसे। वो बोलता है कि लाइन में खड़े रहो, बार बार बोलता है लाइन में खड़े रहो। 50 आदमी की जगह पर वो एक ही इंसान काम कर रहा है।
अब यह खबर देखिए, यहां पर दो मजदूरों, एक राजस्थान से और एक UTTAR PRADESH से, इन दोनों ने आत्महत्या कर ली है। दोनों SURAT में काम कर रहे थे। एक का नाम है सुनील राय साहब चौहान जो कि 22 साल का है, जौनपुर UTTAR PRADESH का रहने वाला है, और दूसरा प्रवीण बाबूलाल कल्लाल जो कि राजसमंद का रहने वाला है। दोनों SURAT में रहने वाले थे। इन दोनों का यह कहना था कि डिप्रेस थे ये दोनों, वहां खुश नहीं थे और इन दोनों ने आत्महत्या कर ली। दोनों यंग, दोनों युवा, और आप सोच सकते हैं अगर एक युवा आत्महत्या करने पर मजबूर हो रहा है तो उसकी क्या हालत होगी। और आज यह सरकार हमसे यह कह रही है कि जो मजदूर जहां छुपा है या जहां बसा है वो वहीं पर रहे। और सरकारें क्या कर रही हैं? इसी Gujarat सरकार ने इस खबर के मुताबिक ऋषिकेश से 25 बसें चलवाई थी जिसमें 1800 Gujarat के रहने वाले लोग पहुंचाए गए थे वापस Gujarat. ये सब रसूख वाले थे। जी हां, इन्हें तो पहुंचा दिया गया और बताया जा रहा था इस पूरे ऑपरेशन के पीछे गृह मंत्री AMIT SHAH और Gujarat के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी थे। मैं ये जानना चाहता हूं कि यह दर्द मजदूरों के लिए क्यों नहीं आता आपका?
अब आपको याद है जब KOTA से मुख्यमंत्री YOGI ADITYANATH ने बसें चलवाई थी उन विद्यार्थियों के लिए जो KOTA में फंसे हुए हैं, तब BIHAR के मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने कहा था कि यह सरासर अन्याय है, ऐसे में लॉकडाउन का हम कैसे पालन करेंगे अगर इस तरह से आवाजाही बनी रहेगी विद्यार्थियों की, ऐसे में तो कोरोना संकट और गंभीर हो जाएगा। बहुत अच्छी बात कही आपने नीतीश जी, मगर कथनी और करनी का फर्क देखिए। यही NITISH KUMAR जो उन विद्यार्थियों को लाए जाने पर रुदाली कर रहे थे, गुस्सा थे, अब इन्होंने यह विशेष अनुमति दी है। आपके स्क्रीन्स पर एक एमएलए हैं बीजेपी के अनिल सिंह, इन्हें यह अनुमति दी गई है कि ये KOTA जाएं और अपने बच्चे को लेकर आएं। कुछ दिनों पहले तो आप ये कह रहे थे कि लॉकडाउन के साथ यह अन्याय है, और देखिए जो बात कही NITISH KUMAR ने उसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि खुद हमारे जो सूचना प्रसारण मंत्री हैं उन्होंने क्या कहा था आपके स्क्रीन्स पर, PM's appeal that people should stay wherever they are should be fully observed. प्रधानमंत्री ने जो अपील की है कि लोग जहां हैं वो वहीं बने रहें, इसका अनुसरण होना चाहिए, किसी और ने नहीं, प्रकाश जावड़ेकर ने कहा था, और वो भी जब KOTA वाली घटना के बारे में उनसे प्रतिक्रिया ली गई थी। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि ये सरकारें, चाहे UTTAR PRADESH की सरकार हो या MADHYA PRADESH की सरकार हो, उसकी मैं बात करूंगा, मगर मैं BIHAR की बात कर रहा था। NITISH KUMAR के दोहरे मापदंड, नीतीश जी आपने कैसे अनुमति दे दी उस बीजेपी के नेता को ताकि वो घर से जाए और KOTA से अपने बच्चे को ले आए? क्या कह रहे हैं आरजेडी सांसद मनोज झा, आप खुद सुनिए।
देखिए अभिसार जी, मैं जब मैंने एमएचए का ऑर्डर देखा तो मैं तो एक बात स्पष्ट तौर पे मानता हूं कि इस महामारी ने ये बता दिया है कि कुछ वर्ग विशेष को सहूलियतें हैं, लॉकडाउन उनके लिए एक प्रिविलेज का माध्यम है और बाकी एक विशाल जनसमूह जिसको हम प्रवासी मजदूर की संज्ञा देते हैं वो महज एक स्पंदनहीन उपकरण के अलावा कुछ नहीं है। जाहिर तौर पर जब आप कहते हैं घर पे रहें, सुरक्षित रहें, इनके लिए घर क्या है? एक मनोवैज्ञानिक स्पेस भी होता है ना घर, ये ठिकाना है जहां वो रहते हैं। और आपने बड़ी आसानी से कह दिया कि इनकी ट्रैकिंग होगी, चेकिंग होगी और ये काम पे लौट सकते हैं। क्या इन्हें खुद की चिंता नहीं है, अपने परिवार की चिंता नहीं है? मैं तो स्पष्ट तौर पे मानता हूं कि जब वो छवियां देखता हूं कि कोई साहब 3 बसों में किसी को ले आए, एक साहब गाड़ी से अपने बच्चे को KOTA से ले आए, उनके लिए सब कुछ है, समरथ के नहीं दोष गुसाई। लेकिन हाँ, ये जो मजदूर हैं, दिहाड़ी मजदूर हैं, ठेले वाले हैं, प्रवासी मजदूर हैं, ये भारत के लोग हैं, बाकी लोग इंडिया के हैं। मैं समझता हूं इस महामारी ने हमारे फॉल्ट लाइंस को, हमारे समाज की विकृतियों को सामने ला करके रख दिया है और हमें कोई परेशानी नहीं हो रही है। प्रभु वर्ग को कोई चिंता नहीं हो रही है, सब कुछ आराम से हो रहा है। और इसलिए मैं समझता हूं कि शायद आने वाले दिनों में बड़ी मुश्किल होगी, अलग अलग तरह की छवियां मिलेंगी और डरावनी भी।
साफ तौर पर इंसान और इंसान का फर्क दिखाई दे रहा है। RAJDHARM में केंद्र सरकार पूरी तरह से नाकाम हो रही है। आप कहेंगे कि भाई इसमें केंद्र सरकार का क्या दोष है? दोष तो योगी का है या फिर MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan का है, क्योंकि उन्होंने भी इजाजत दे दी है इस खबर के मुताबिक कि KOTA में जो MADHYA PRADESH के स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं उन्हें बस से लाया जाए। आप कहेंगे कि भाई दोष तो इनका है, यकीनन दोष उनका है, मगर एक मुख्यमंत्री अपने राज्य की जनता के लिए जितना कुछ कर सकता है वो करेगा। क्योंकि मुझे याद है मुख्यमंत्री YOGI ADITYANATH ने दिल्ली एनसीआर की बॉर्डर में 1000 बसें भेजी थी ताकि जो गरीब मजदूर हैं वहां से वो यूपी लाए जा सकें। उन्होंने कोशिश की थी। अब यही कोशिश Shivraj Singh Chouhan भी कर रहे हैं। मैं ये पूछना चाहता हूं कि जब यह कहा गया है कि लॉकडाउन का अनुसरण किया जाए तो केंद्र सरकार यह क्यों करने दे रही है और यह दोहरे मापदंड क्यों? हम अपने गरीबों को क्यों भूल रहे हैं? क्या कह रहे हैं समाजवादी पार्टी के अनुराग भदौरिया, आप खुद सुनिए।
अभिसार जी, अच्छी बात है इन्होंने KOTA बस भेजी बच्चों को लाने के लिए। और भी अच्छी बात होती कि गरीब मजदूर जो फंसे हुए हैं महाराष्ट्र में, बेंगलोर में, अलग अलग सिटी में जो गरीब मजदूर फंसे हुए उनके लिए भी बस भेज देते ना। गरीब मजदूरों ने क्या गुनाह किया है? वो बेचारे दो वक्त की रोटी के लिए परेशान है, उनके छोटे छोटे बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है, वो भी तो उनके भी तो बच्चे हैं, उनके बारे में सरकार ने क्यों नहीं सोचा? सरकार हमेशा एक ही तबके के बारे में क्यों सोचेगी? Gujarat के लोग जब फंसे थे हरिद्वार में तो आपने बस भेज के Gujarat के लोगों को वहां भेज दिया Gujarat में, लेकिन UTTAR PRADESH और BIHAR के लोग जो दूसरी स्टेट में फंसे हुए हैं, सुबह से लेकर शाम तक चिल्लाते हैं, रोड पे आ जाते हैं कि मेरे पास खाना नहीं है, मुझे बुला लो। फिर अभी आपने गृह मंत्रालय का देखा, एक फरमान जारी हुआ, जो जहां है वहीं रुक जाए, वहीं पे अपना रजिस्ट्रेशन करा ले। कहां करा ले, किधर करा ले, खाना तक तो मुहैया नहीं करा पा रहे हैं। आपने देखा नहीं कितने 500-500 हजार-हजार किलोमीटर लोग अपने गांव पैदल चल के आए, रास्ते में चलते चलते कितने लोगों की मौत हो गई, कितने लोगों के छोटे छोटे बच्चों को कंधे पे बैठा के अपने गांव तक पहुंच पाए। सरकार को इन पर तरस नहीं आया, सरकार ने इनके बारे में चिंता नहीं हुई, सरकार को नहीं लगा कि गरीब मजदूर की भी चिंता करनी चाहिए। क्या गरीब मजदूर का अधिकार इस देश में नहीं है? इस देश की रीढ़ की हड्डी है गरीब मजदूर, रीढ़ की हड्डी इस देश का है, देश का स्वाभिमान है। वो अपना मेहनत करके अपने पसीना बहा के कमाते खाते हैं, किसी से हाथ फैला के मांगते नहीं है। लेकिन सरकार उनके बारे में नहीं सोचेगी, उनके स्वाभिमान के बारे में नहीं सोचेगी, उनके सम्मान के बारे में नहीं सोचेगी। उनको बेचारे अपने अधिकार के लिए हमेशा रोड पे आना पड़ता है। क्या Gujarat में उड़ीसा के लोग रोड पे नहीं आए?
जब उनसे रहा नहीं गया तो रोड पे आके चिल्लाने लगे, मुझे सैलरी दो, पैसा दो, खाना दो, हम नहीं रह पाएंगे, नहीं तो हमें वापस मेरे उड़ीसा भेज दो। लेकिन सरकार को उसकी चिंता नहीं होती है।
तो जैसे मैंने कहा ना, इंसान और इंसान का फर्क यहां पर साफ दिखाई दे रहा है। यह अपने आप में बहुत बड़ी त्रासदी है। आप जानते हैं, कल एक और घटना हुई है पालघर में, महाराष्ट्र के पालघर में 3 लोगों की मॉब लिंचिंग कर दी गई इस शक पर कि ये लोग बच्चा चोरी करने आए थे या चोरी करने आए थे। पुलिस की नजरों के सामने पुलिस वहां खड़ी रही और 3 लोगों की मॉब लिंचिंग कर दी गई, जिनमें 2 हिंदू साधु संत थे। अब भारतीय जनता पार्टी इसको कॉम्युनलाइज करने में लगी हुई है, इसका सांप्रदायिकरण करने में लगी हुई है। SAMBIT PATRA, जी हां, यहां पर वो लिबरल्स को गाली दे रहे हैं और खुल्लम खुल्ला कोशिश कर रहे हैं इसका सांप्रदायिकरण करने की। आज मैं SAMBIT PATRA तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। इसी कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने आपको बताया, करीब 2.5 लाख उड़िया मजदूर बद से बदतर हालात में Gujarat में जीने को मजदूर हैं। संबित, क्या तुमने कभी आवाज बुलंद की उड़िया मजदूरों के लिए, उड़ीसा के इन मजदूरों के लिए? क्योंकि तुमने तो चुनाव लड़ा था। यह बात अलग है कि जनता ने तुम्हें <laughs> बाहर का रास्ता दिखा दिया था, वो बात अलग है। मगर जब तुम कोरोना संकट का जब हम सामना कर रहे हैं और समाज में दंगे फैलाने वाला काम करने वाले बयानात दे रहे हो तुम, तो क्या तुमने उड़ीसा के इन मजदूरों के लिए आवाज उठाई? और संबित, अगर तुमने आवाज नहीं उठाई तो आज मैं तुम्हें मौका दे रहा हूं, मेरी बात ना सुन के मगर उनकी आवाज सुन के तो आज आवाज उठाओ। है तुम में हिम्मत SAMBIT PATRA उड़ीसा के उन मजदूरों के लिए आवाज उठाने की जो बेचारे वहां गुर्बत में जीने को मजबूर हैं, बदतर हालात में जीने को मजबूर हैं, वो जगह जिसे Gujarat मॉडल का नाम दिया गया। तुम्हारी हिम्मत कहां है संबित? कहां से तुम सवाल खड़ा करोगे अपनी ही Gujarat सरकार पे? और इनके आपके स्क्रीन पर यह शख्स, यह HD Kumaraswamy, पूर्व मुख्यमंत्री कर्नाटक के। इसी कोरोना संकट के दौरान इनके बेटे की शादी हुई, तस्वीरें आपके सामने हैं। और जब इनसे बाद में पूछा गया तो ये कहने लगे कि हमने 12 से 13 डॉक्टर्स से सलाह मशवरा किया था। इन धन्ना सेठों, इन रसूख के लोगों और गरीबों में जो फर्क है ना दोस्तों, वो शर्मनाक है। मैं आपसे बार बार कह रहा हूं और फिर दोहराऊंगा, हर संकट जब भी इस देश के सामने आया है ना, तो हम हमेशा अपने मुकाम से ऊपर उठकर हमने अपने चरित्र का परिचय दिया है, हमने हमेशा एक शानदार मिसाल दी है। मगर यह कोरोना संकट है जिसने हम सबको एक्सपोज कर दिया है, हमारे अंदर के बदनुमा चेहरे को एक्सपोज कर दिया है। हमारे रसूख वाले लोग, जैसे कि मैंने आपको बताया, चाहे वो NITISH KUMAR हो, चाहे HD Kumaraswamy हो, चाहे SAMBIT PATRA जैसे लोग हों, या तुमने Gujarat सरकार की जो मिसालें मैंने तुम्हें बताई अभी अभी, ये मिसालें आपके सामने। और दूसरी तरफ गरीब, उसकी हालत बद से बदतर, उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा है। सारे नियम कानून उसी गरीब के लिए हैं, इन रसूख वालों के लिए नहीं है। आज इस संकट ने हम सबको आईना बताया है कि हम अंदर से कितने बदसूरत हैं। मैं जानता हूं यह बात मैं बार बार आपसे कहता हूं, मगर क्या करूं, हम में से कई लोग इतने बेशर्म हैं कि अब भी इस मुद्दे के सांप्रदायिकरण करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। और जानते हैं ये कोई जाहिल लोग नहीं है, ये आपके और मेरे जैसे पढ़े लिखे लोग हैं, मध्यम वर्गीय परिवारों में बसने वाले प्रिविलेज्ड लोग। ये इस मुद्दे में हिंदू मुस्लिम करने का बहाना ढूंढते हैं। खैर, जो आपकी इच्छा है आप कीजिए, मैं तो बोल के लब आजाद हैं तेरे में इसी तरह से मुद्दे उठाते रहूंगा, आपके सामने लाता रहूंगा। नमस्कार।